और केंद्रियव मंत्री मंडल ने आयुश्मान भारत प्रधान मंत्री जन आरोग्य योजना के अंतरगत 70 वर्ष से अधिक उम्र के सभी वरिष्ट नागरिकों को स्वास्त कवरेज देने को मंजूरी दे दी है वर्ष नागरिकों ने इस निर्णे का स्वाकत किया है बुजर्गों ने कहा कि यह एक एतिहासिक पहल है इस फैसले के बाद आयुश्मान भारत के तहत अब वरिष्ट नागरिक पाँच लाक रुपे तक क्या अपना मुफ्त इलाज करा सकेंगे और यह थारा मैं यह कहना चाहता हूं कि दोहजार अठारा से हमारे माननिय आदर्निय यशश्वी परदान मंत्री आदर्निय नरिद मोदी जी ने दोजार एठारे में आईश्मान भारत यूज में जो लांच की है उसके बात से लेके आज तक के हजारों लोगों ने लाखों लोगों ने करोडों लोगों ने इसका फाइदा उठाया है इस वक्त बात ये है कि अभी आज की तारीख में उन्होंने जो है सतर साल के उपर जो जी आपको बहुत-बहुत बधाई देना चाहता हूं आपका सादूवाद देना चाहता हूं कंभीर बीमारी हो उसके लिए कोई आगे नहीं आता कुछ योगदान करने के लिए आगे नहीं आता लेकिन इन्होंने यह सरानिय कार्य क्या है यह वास्तों में आने वाली पीड़ी के लिए और हमारे आने वाले बुजर्ग लोगों के लिए बहुत ही खाइदेमंद साबि होगी हमारे परदार मंतरी मोदी साब ने बुजर्ग लोगों के लिए आजमान रासी बढ़ा कर रिलाज कराने के लिए दिया हम उसका शक्र गुजार करते हैं बहुत बहुत भन्यवाद बुजर्गों के लिए अच्छी होजना का ऐलान किया है और जाला जाला रकम मिलेग इसका फार्दा बुजर्ग लोगो होगा और हम उसका लाज कराएंगे मेरे नाम नाना जी काज लेआ है ये परदान मंतरी मोदाय नहीं जो सतरब साल के बुजरूं के लिए जो योजना किया है उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद गया थैं मशका अब क्या कहेंग बहु अच्छी योजना है जिसके देद जो 70 वर्स से ज़्यादा जो उम्र वाले लोग हैं उनके लिए बहुत लाबकारी रही क्योंकि उन्हें अपने बच्चों के सामने हाथ नहीं फिलाना पड़ेंगे और लोगों से कई लोग ऐसे रहते हैं जो असाहार लोग रहते हैं जिनको कभी पैसा नहीं मिल पाता है लोगों को ब्यास से पैसा उठाना पड़ता है जिसे कर्ज में दब जाते हैं लोग तो उससे वह माननी प्रदान मंत्री जीने इसे लोगों को निजात दिलाई है और बहुत ही अच्छी जन हितकारी योजना है माननी मोदी जीने प्रदान मंत्री जीने हम जैसे पुजर्ग लोगो के लिए जो आईश्मान योजना में नाम जूनने के लिए जो गोशना किये उससे हमारे जैसे पुजर्ग लोगो को बहुत फाइदा रहेगा हम उनके बहुत-बहुत आवारी है कि उन्होंने हम लोगो को बारे में सोचा है यह जो बुजुर्ग लोग है वो किसी भी वैसों के अभाव में वह इलाज से वंचित नहीं रहे पाएंगे यह जो प्रधार मंद्री आईश्मान निकली है यह हमारे बुजुर्गों के लिए बहुत ही सही और लापदाइक है अत्तर साल की उमर है हमारी कर रहा हमारी लिए ता सुचा तब ठचिवाजू